कि नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंख खना हुमियोपेथि क्लिनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे फिचर के विशे में फिचर, एनल फिचर वो समस्या है या फिचर इन एनो वो समस्या है जो इस समय बहुत लोगों को है और यहाँ एक सर्जरी तक की स्थिती बनती है और आप लोग परिशान होते हैं हम आपको बताएंगे इसको ठीक करने की 10 कारगर होमियोपेथिक दमाएं और निश्चित रूप से दमाएं सातियों बहुत कारगर होंगी अगर आप सिर्फ दो काम कर लें पहला काम सातियों रात का खाना जल्दी खा लें और हलका खाएं टेक डिनर एज अल्ली एस पॉसिबल एज लाइट एस पॉसिबल दूसरी बात पानी बहुत पिएं और बजार का खाना ना खाएं अगर आप यह दो बाते कर ले जाएँगे या तीन बाते फॉलो कर ले जाएँगे और सात में आप दवा कर लेंग तो निश्चित रूप से आप फिजर की समस्या से निकल जाएँगे operation से surgery से बच जाएगे सबसे पहले साथियों जान लेते हैं फिजर होता क्या है फिजर साथियों जो आपका एनल एनस की lining होती है उसकी जो mucosa होती है जब वह membrane tear हो जाती है या उसमें ulcer हो जाता है तो उस condition को फिजर कहते हैं जो बहुत painful होती है अक्सर confused रहते हैं हम लोग की पाइस और फिजर में क्या अंतर डाक्टर साथ पाइस है या फिजर है तो साथियों पाइस वो होता है जब आपका जो rectum होता है intestine का last part होता है उसमें जो veins होती है उसमें swelling आती है सूजन आती है तो उसमें आपको hemorrhoid ऐसा गाठ हैसी दिखती है जबकि फिजर में क्या होता है फिजर में tear हो जाता है mucosa फट जाती है या ulcer हो जाता है जो की बहुत ज़्यादा painful होता है प्रिकिंग टाइप pain होता है तो वहां फिजर होता है फिजर के साथियों symptoms की बात कर ले सबसे बड़ा symptom तो साथियों होता है फिजर में वहाँ pain अगर आपको motion पास करते वक्त stool पास करते वक्त pain हो रहा है तो यहाँ एक फिजर का symptom हो सकता है दूसरा symptom होता है साथियों bleeding कभी कभी postular discharge या bleeding भी आती है तीसरा आपको हलका सा मोटा सा lump anal opening की तरफ हलका सा सूजन महसूस होती है तो अगर यहाँ symptom साप में है और itching होती है अगर यहाँ symptom में आप में है तो फिजर आपको हो सकता है बात कर लेते हैं कारणों की साथियों कारण फिजर के सबसे पहला कारण है constipation कव्यत लगातार कव्यत बने रहना बहुत सक्त स्टूल होना बहुत सक्त लेट्रिन होना अगर वहाँ condition आप में है जब बहुत हार्ड लंप्स होंगे और बिग लंप्स होंगे तभी आपका जो anal mucosa है वो tear होगी और वही फिजर की condition होती है तो पहली चीज़ होगी constipation जिसमें की hard large lumps of stool pass हो दूसरी condition होगी साथ ही हो pregnancy after pregnancy के दोरान भी और जो है और vaginal delivery होती है उसके बाद आपको फिजर की सिकायत हो सकती है आपको तकलीफ इसके अलावा कभी-कभी दावाओं के अडिनिस्टेशन के बाद भी पाइल्स या फिजर की स्थिति बन सकती है लेकिन ठीक है condition है लेकिन इसकी दावाएं भी है जो आपको ठीक करेंगी हम आपको साथियों बताएंगे फिजर को ठीक करने की दस कारगर homeopathic दावाएं लेकिन उसके पहले विंती करेंगे साथियों कि यहाँ दावाएं बिना डॉक्टर के चिकिसक के राय के बिना ना ले क्योंकि होमियोपैथी फाइदा कर सकती है और कभी सिंटम ना मैच करें तो आपको फाइदा नहीं करेगी तो किसी कुसल चिकिसक से प्रेस्काइब करके ही दावा ले चलते हैं साथियों बताते हैं आपको आपकी समस्या से यानि फिजर की समस्या से निकालने की 10.-15 अजनलब mail दाए साथियों नमबर एक दावा जो हमियोपैथी में फिजर को ठीक करने की है वहाँ है आसिडम नाइकर कम नाइट्रिक एसिड उस इस्तिती में फिजर को ठीक करने की बहुत कारगर दबाया है सातियों जब आपके बढ़िया रेड फ्रेश ब्लड इस्टूल के साथ आ रहा हो जो बहुत पेंफुल हो अगर यहां कंडिशन आप में है जो की एक फिजर की एक करेक्टरिस्टिक कंडिशन होती है तो उसको ठीक करने की होमियोपैती में बहुत अच्छी दवा नाइट्रिक एसिड है और नाइट्रिक एस इसकी 200 पावर की तीन खुराक आप पंच्पश मिनिट के फासले पर वीकली ले लें आप देखेंगे कि आपके फिजर ठीक होने लगा और आप इस समस्या से निकल गए फिर साथियों कि स्थिति आती है एनल फिजर में कि मरीज के हर समय एक चिपचिपापन एनस में बना तो अगर यहां एस्थिति आप में हो कि हर समय एक म्यूकस की फीलिंग हो और एनस का कांस्टिक्शन ना हो रहा हो और आपके एक्जेमा हो इसकी डिजीज हो और साथ में एनल फिजर हो तो उसको ठीक करने की होमयोपैथियों बहुत अच्छी दवा है ग्रफाइटिस स्थिति हो तो ग्रफाइटिस है और पूर्सों में भी अगर लगातार कभियत बनी हुई है आपके म्यूकस हैनस में डिश्चार्ज हो रहा है हर वकत चिपचिपा पर बना हुआ है और आपको इसकी डिजीज है तो इन तीनों चीजों को ठीक करने की बहुत अच्छी दवा है ग्रफाइटिस आप ग्रफाइटिस थार्टी दो दो बूर दिन में तीन बार लेकर स्वासला प्राप्त कर सकते हैं एक साथियों दवा आती है कहूं कंडिशन आती है कि जब आपने स्टूल पास करा उसके बाद आपको बहुत देर तक जलन और पेन होता रहा तो अगर म आप रेटेनिया थार्टी दो दो बूंद या पिल्स में तीन बाल ले लें आप देखेंगे कि आपका जो इस टूल पास करने के बाद पेन है और बर्णिंग है एनल डीजन में वहाँ पूर्ट तयार ठीक हो गई और आपका एनल फिजर भी ठीक होने लगा बशर्टे आप आपको कॉंस्टिपेशन ना रहे जो कि आप थोड़ी सी सोच बुझगा परिचेरे तो असानी से दूर कर सकते हैं फिरे कि सिती आती है साथियों कि फिजर की कंडिशन में कि जब आपको बद्बूदार पस और खुजली एनल लीजन में होने लगी इचिंग होने लगी और उससे पस ओफेंसिब डिश्चार्ज निकल लहा है अगर याई सिती है साथियों तो इसकी बहुत कारकर दवाहों में ठीक करने की है पियोनिया पियोनिया थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार उस करडिशन में ले सकते हैं कि जब आपके एनल फिजर हो गया है और उस फिजर से आपको पस्टिूला डिश्चार्ज निकल लहा है जो की बद्बूदार है और एक इस्टिंगिंग टाइप पेन चुभन टाइप पेन लिजन में हो रहा है और इचिंग हो रही हो रही है अगर यहां करेक्टरिस्टिक्स आपके एनल फिजर को एक कंपनी करती है उसके साथ है तो पियोनिया ऑफ इस नेडिस दड़ग ऑप चॉइस फार यू इट विल क्योर दिस थिंग फिर एक बड़ी कॉमन इस्टिति आती यह होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है प्लैटिनम मिटैलिकम प्लैटिनम मिटैलिकम 30 दो दो मून दिन में तीन बारो आप उसे सिती में ले सकते हैं जब आपको एनल फिजर के साथ क्रॉलिंग सेंसेशन कुछ रिंगता हुआ सा एनस के पास हो रहा हो तो यहां दवा आपको समस्या से निकाल के आपको स्वस्त कर देगी फिर साथियों एक और दवा आती है बड़ी अच्छी होमियोपैथी में एनल फिजर को ठीक करने के लिए हो कंडिशन होती है कि जब आपके मतलब हैमरिंग टाइप पें हो रहा हो ऐसा लग रह है दवा का नाम है लिकैसिस लिकैसिस वन एम तीन खुराक 55 मिट के फासले पर वीकली आप उस कंडिशन में ले सकते हैं जब आपके पें हो रहा हो हैमरिंग टाइप एनल लीजन में सूने के बाद आपकी तकलीफें बढ़ रही हो अगर यहां स्थिति कंप्रेंट से ग्रे अगर यहां स्थिति आपने है तो निश्चित रूप से आपकी दवा लेकैसिस है एक और सिंटम साती हो है लेकैसिस का कि इसका जो ब्लड उतास में नीला पन होता है ब्लूनेस होती है डिस्चार्जेज में अगर डिस्चार्जेज में ब्लूनेस है रात में तकलीफ गया किसी के और किक्से और घ्लमम रोलने टवी फिन अलैजजन में हो रहा है तो अगर यहां कंडीशन हो किसी साती के कि उनका पास करने के बाद कॉंस्टिक कैप वे नोच्सितिटिक टीव हो रहा हो तो उसlando को ठीक करने की बहुत अच्छी दबाय सीडम आर्क आप सीडम आर्क थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले ले आप देखेंगे कि आपका जो यह कॉंस्ट्रिक्टिंग पेन है एनल लीजन में यहां ठीक हो गया और आपका एनल फिजर भी ठीक होने लगा और आप सरजरी या इसकी रियक्रेंस से आप बच गए एक सिटी आती है साती हो आपने मोशन पास करा और फिर कुछ देर आपको पेन हुआ अगर यह सिटी आपके है कि आपके कपसियत है पीठ में दर्द है और आपको पेनफुल स्टूल हो रहा है लेकिन वो थोड़ी देर में ठीक हो जाता है तो उससे सिटी को ठीक करने की होमियोपैथी में नमबर एक दवा है एसकुलस हिपोकेस्टम आप एसकुलस हिपोकेस्टम 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले ले आप देखेंगे कि आपका जो बेन है स्टूल पास करने का तो और जलन है वहां बिल्कुल ठीक हो गई एसकुलस और रेटिनिया में ये डिफरेंस हो जाता है यहां पर अभी हमने आपको रेटैनिया दवा भी बताईए इस वीडियो में कि एसकुलस का पेन थोड़ी देख रहता है और साथ में पीठ का दर्द एकंपनी करता है बैकेक ट्यू टू कॉंस्टिपेशन एंड एनल तकलीफ हो रही है कि अनलेगा में चूने में भी आपको तकलीफ हो रही है दर्द हो रहा है वहाँ अस्टिटी साथी होगर है उसे से ठीक करने के हुए बहुत कारगर दवा है और दवा का नामें थूजा औक्सिडेंट एलिस हम लोग थूजा को नॉर्मली मस्वों के लेकिन थूजा जो है फिजर की बहुत अच्छी दवा है उस कंडिशन में कि जब आपको छूने से भी एनलीजन तकलीफ हो रही हो इतनी सेंसिटिव ने सा गई हो फूजा जडडगाब दचॉइस आप दोसो पावर में दोसो बूँदिन में तीन बार लेके स्वास्तला प्राप्त कर सकते हैं एक सिटिव आती है साथियों कि किसी के स्टूल पास हो रहा है और वहां बहुत लॉंग लंपस में जा रहा है और साथ में उसके ब्लड आ रहा है अगर वहाई श्तिति है कि स्टूल लंबे लंप में हो रहा है, टुकडों में हो रहा है और साथ में उसके बलड आ रहा है और उसमें बद्बू है तो उस श्तिति को ठीक करने की होमियोपैथी में तारगरदवा फॉस्फॉरस है आप Phosphorus 1 EM की तीन खुराग 5-5 मिनिट के फासले पर विकली ले सकते हैं अगर आपके शाम को तकलीफें बढ़ती हो खाने में आपको ठंडी चीजें जादा पसंद हो आपके शरीर में जलन ऐसी महसूस होती हो और आपके hard lumps इस्टूल के हो रहे हो long lumps हो रहे हो और साथ में उसमें offensive और red bright blood डिश्चार्ज हो रहा हो यह स्थितिया है तो आपकी drug of the chives phosphorus है इसकी 1 EM की तीन खुराग 5-5 मिनिट के फासले पर आप विकली लेके anal fissure को हमेशा के लिए खत्म कर सकते हैं फिर एक स्थितिया आती है साथियों जिसमें की anal fissure का region तगड़ा वाला कब्स होता है बहुत ज़्यादा कब्स होता है ऐसा कब्स की वेक्ति खाता गया कई-कई दिन बाद उसको party हो रही है वह अपने सब भरता गया पेट में इंटेस्टाइन में और एक साथ 4-6 बाद तीन-4 दिन बाद लार्ज्य स्टोल पास हुआ और वो स्टोल जो शुरू में सक्थ हुआ बाद में मुलाइम हुआ फर्स्ट जो party हूई वह सक्थ हुई और पाद में जो फालो अफ हुआ मुलाइम हुआ और और stool sticky हुआ जो seat में चिपक गया, अगर इस condition है और साथ में आपको anal feature है तो इसको ठीक करने की होगी पहती में बहुत कारकर जबा है, alumina, आप alumina 200 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार यदी लेते हैं, तो आपका ये जो constipation है जिसमें large accumulation of stool intestine हो रहा है, वहाँ भी खतम हो जाए आपका sticky stool खतम हो जाएगा, आपको skin diseases होंगे due to constipation वहाँ खतम हो जाएंगे, और आपका anal feature भी सही हो जाएगा, एक और peculiar बात alumina की, कि alumina के मरीज को सर्दी जादा लगती है, और skin disease उसमें अक्सर ज़रूर होता है, तो यहाँ esthetिया है, तो anal feature को ठीक करने की drug of the choice आपके लि स्थिति आती है साथियों कि आपके stool हो रहा जो बहुत dry है, सूखे, सूखी potty हो रही है, अगर यहाँ position है कि बहुत dry सूखी potty हो रही है, और वहाँ बहुत मुश्किल से constipation के साथ होती है, और आपके anal region में itching होती है, अगर यहाँ तीन condition आप में हैं, तो आपकी drug of the choice sulfur है आप sulfur 1 एम की तीन खुराग 55 मिट के फासले पर weekly उसे स्थिति में ले सकते हैं, जब आपके dry hard stool हो रहा हो, साथ में unbearable anal itching हो रही हो, sulfur के मरीश को मीठी चीज़ें खाना बहुत पसंद होता है, उसको दिन में सोना रात के मुकाबले ज़्यादा अच्छा लगता है, और थोड़ा सा वो एक dirty looking, उसका sensation होता है, कि नहने का मन ना करना, देर से सोना, सुबह देर से उठना, तो इस तरह की जो इस्तितियां होती ह आप कह सकते हैं, तो condition sulfur है, आप sulfur की एक खुराक weekly ले लें, आप देखेंगे कि आपकी ये स्तितियां भी बदल ले लगी, आपका जीवन, दिन्चरिया और सुचारू स्वेम हो गई, और साथ में आपकी जो या anal figure की समस्या है, जो due to hard stool in lumps with anal eating है, वहाँ भी ठीक हो गई, फि पस का discharge, तो अगर पस का discharge आपके हो रहा है anal region में, फिजर में से, जो mucosal membrane का tearing होई है, एनस में वहाँ से, तो उसको रोकने और हमेशा के लिए खत्म करने की दवा है साथियों, salisya, salisya बड़ी मशूर है, it is called surgeon's knife in the hand of homeopath, homeopath के हाथ में knife की तरह काम करती है, ऐसा डाक्टर हिनीमेन ने कहा है, तो अगर आपके पस बंदा है, तो salisya ऐसी दवा है, जो आपके पस को भी सुखा देगी, और आपके anal fissure को भी खतम करके, आपको पूर्तिया स्वस्थ करके, पेंट से निवारन करके, आपके जीवन को बहतर बनाईगी, ये साथियों को दवाएं थी, anal fissure को ठीक करने की फिजर इनाइनों को ठीक करने की, दवाएं बहुत कारगर है साथियों, बस सर्थे आप अपनी कबजियत को कतम कर सके, और मैंने वीडियो के शुरू में भी बताया, कबजियत दूर करने की तीन बहुत important बाते हैं, पहली बात है कि आप रात का खाना जल्दी खाएं और हलक का खाएं, दूसरी बात है आप पानी बहुत पीएं, तीसरी बात है बाहर का खाना अवाइट करें, बाहर का खाना यूँ अवाइट करें साथियों कि आप खुछ सोचिए, बाहर वेक्ति आपको क्या देगा, इतनी महंगाई है, कैसा घी तेल आपको देगा, एक वेक्ति बारासो रुपए का सिलिंडर खरीज transmitter आए।APos कि उसे वो पका राए खाना wednesday महेंगे पांसो रुपए कहलो तो इतना सा मसाला के ये इता है उसे स्यादा मसाले नहीं आते गरव मसाले के लिए। उसके पुक ह्वुर्ट वाले लोग देरण फिरी में आदत खाने की कईयों की होती, कई लोग होती जिनकी नई भी होती उसके और जो उधर गुंडे बदमाज सब उस इलाके के हैं, चले आते हैं, नेता एता तो वो आपको क्या दे पाएगा, तो कुशिज करें बाहर का कम खाएं क्योंकि एक हजार रुपए का पांच लीटर अच्छे ब्रांड का तेल एक सड़क के खुंचे वाला नहीं दे सकता कब जो आपकी सही नहीं होगी, तो आपका फिजर नहीं सही होगा, चाहे आप जित्ती सर्जिरी करा ले, चाहे आप जित्ती ऑपरेशन करा ले, चाहे आप जो कर ले तो ये कुछ दवाएं ती साथियों आपके फिजर को ठीक करने की कोई भी दवा बिना कुसलती की सक्से पूछे ना ले अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो हम आप नोटिफिकेशन पैनल में अपने कुश्चिन को लिग दे या हमारे वाट्साप नमबर 94-15-786-380-941-5786-380 पर अपनी क्वरी वाट्साप कर दे वक्त मिलते ही आपको संतोष जनक जवाब देने का प्रियास करूँगा अगर आपका सवाल रेलिवेंट है तो अगर साथियों आपको यह प्रोग्राम इतनी बात अच्छी लगी हो आपको लगता हो समास से इसको लाप पहुचेगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को आप सब्सक्राइब कर चुके होंगे अपने अन्य साथियों से सब्सक्राइब करने को प्रिरित करिएगा शेर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन दबा कर क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो हमारा यूही प्राप करते रहिएगा आपका साथियों इतनी देर हमारे साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत-बहुत आभार, बहुत-बहुत साथ उवाद, बहुत-बहुत धन्यवाद. क्वेशो झीओेन, ठाम जबत अशा जयों हैं, तबहुत BACK nutzen, बहुत आदेने के लिए पालायाद. झालक साथ, बहुत अबहुत आदेने के लिए वाध्यज़ियें, जो जो आणिते हुति हैं, उवादेने के लिएह gonna जख